Life and you pregnancy channel में आपका स्वागत है। garbhavastha me पीनट्स यानी कि moongfali क्या आपको खानी चाहिए? क्या ये आपके लिए सेफ है? किन महिलाओं को moongfali से दूर रहना चाहिए? तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं और समझते हैं फायदे और नुकसान moongfali खाने के। दोस्तों कब्ज एक ऐसी समस्या है जो गर्भावस्था में आपको कभी ना कभी लगी रहेगी। moongfali के अंदर काफ़ी अच्छी मात्रा में आपको फाइबर मिलता है, जिससे कि आपको कब्ज की समस्या अगर हो रही है तो वो सही होती है और अगर आप moongfali का सेवन करते रहते हैं तो आपको कब्ज की समस्या नहीं आती है। Pregnancy में आपकी बॉडी के अंदर ब्लड लेवल का सही रहना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। moongfali के अंदर काफ़ी अच्छी मात्रा में आयरन आपको मिलता है, यानी कि लोहा का जो कंटेंट है वो काफ़ी अच्छी मात्रा में होता है, जिससे कि आपको अनीमिया रोग की शिकायत नहीं होती है। खून में कमी होना, हीमोग्लोबिन लेवल का डाउन होना, ये सारी की सारी जो समस्याएं हैं आयरन की कमी से होती हैं, जो कि आपको moongfali के अंदर काफ़ी अच्छी मात्रा में मिल जाता है। moongfali के अंदर फोलेट काफ़ी अच्छी मात्रा में होता है और जिसको खाने की सलाह हर गर्भवती महिला को दी जाती है, क्योंकि इससे बच्चे का न्यूरल ट्यूब का डेवलपमेंट अच्छे तरीके से होता है। कोई भी उनमें जन्मजात दोष नहीं आते हैं, तो कोई भी इस तरीके का जन्म विकार या फिर उसका खतरा फोलेट खाने से कम होता है और फोलेट आपको काफ़ी अच्छी मात्रा में moongfali से मिलता है। प्रोटीन की बात करी जाए दोस्तों तो प्रोटीन भी moongfali में काफ़ी अच्छी मात्रा में होता है। प्रोटीन से बच्चे का डेवलपमेंट अच्छी तरीके से होता है, उसके जो वजन होता है उसमें वृद्धि होती है। moongfali या फिर पीनट्स के अंदर आपको काफ़ी अच्छी मात्रा में कैल्शियम और मैग्नीज मिलता है और इन दोनों के कॉम्बिनेशन से आपकी जो हड्डियां होती हैं और जो बच्चे की हड्डियां होती हैं वो मजबूत बनती हैं। इस समय पे आपको हड्डियों की कमजोरी महसूस होगी। बच्चे की जब हड्डियां बन रही होती हैं तो उस समय पे उसको कैल्शियम और मैंगनीज की बहुत ज़्यादा आवश्यकता होती है और ये दोनों ही चीज़ें आपको moongfali खाने से काफ़ी अच्छी मात्रा में मिल जाती हैं। इसके अलावा दोस्तों काफ़ी अच्छी मात्रा में विटामिन बी, विटामिन ई और प्राकृतिक फैट आपको moongfali खाने से मिलता है, जो कि बहुत ही अच्छी एंटीऑक्सीडेंट्स हैं और आपके शरीर की इम्यूनिटी को बढ़ाते हैं। moongfali के अंदर काफ़ी अच्छा नेचुरल ऑयल है, जिससे कि आपकी त्वचा से संबंधित जो समस्याएं होती हैं इस समय पे जो लगी रहती हैं Pregnancy के दौरान, जैसे कि कालापन होना, वो भी ठीक होती है। शरीर में अगर आपको कहीं पे भी सूजन है, खुजली है, तो इस पे भी काफ़ी अच्छी आपको मदद मिलती है। तो दोस्तों ये सब थे फ़ायदे moongfali खाने से। लेकिन बहुत सारी महिलाओं को Pregnancy के दौरान या फिर अगर पहले से ही आपको किसी भी प्रकार की कोई एलर्जी या फिर सेंसिटिविटी है moongfali खाने से, तो फिर आप पीनट्स या फिर moongfali का सेवन ना करें। आजकल peanut butter भी काफ़ी ज़्यादा यूज़ किया जाता है, वो भी moongfali से ही बनता है। तो अगर आप peanut butter खाने के बाद आपको कोई भी एलर्जी हो रही है तो इसको आप समझें और peanut butter या फिर moongfali खाना बंद करें। जिन महिलाओं का वजन बहुत ज़्यादा बढ़ रहा है, जो कि ओवरवेट हो रही हैं, या फिर बेबी का वजन बहुत ज़्यादा बढ़ रहा है, उन लोगों को भी moongfali का सेवन नहीं करना चाहिए, क्योंकि इससे फिर आपके नॉर्मल डिलीवरी के चांसेस कम हो जाते हैं। अगर आपको खांसी है तो भी आपको moongfali का सेवन नहीं करना चाहिए। डिलीवरी पॉइंट ऑफ व्यू से आपकी खांसी सही होना बहुत ज़्यादा आवश्यक होती है। तो अगर आपको इस तरीके की कोई प्रॉब्लम नहीं है तो आप moongfali का सेवन करिए, आपके लिए बहुत ज़्यादा लाभदायक है। बहुत अधिक moongfali का सेवन भी आपको नहीं करना है। आप दिन में अगर 50 ग्राम से लेकर 100 ग्राम तक मूंगफलियाँ भी खाते हैं तो वो आपके लिए पर्याप्त है। वीडियो अगर अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें, वीडियो को शेयर करें। इसी तरीके के Pregnancy वीडियो के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।